आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपकी IGNOU की डिग्री के बारे में। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि जानना चाहते हैं कि इग्नू की डिग्री कैसी होती है, इग्नू का डिग्री में कौन सा नंबर होता है जो कि यूनिक नंबर होता है जिससे आपकी डिग्री की आइडेंटिफिकेशन होती है। उसके अलावा इग्नू के डिग्री के अंदर कौन-कौन सी स्पेशल डिटेल्स आपके लिए होती हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो इसी के ऊपर है। आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस तरीके की डिग्री कुछ आपके लिए इग्नू की तरफ से सेंड की जाती है जब आप CONVOCATION में अपनी फ़ीस भर देते हैं। उसके बाद अगर आप CONVOCATION ATTEND करते हैं तो वहीं पर ही आपको डिग्री दे दी जाती है, वरना वन मंथ में आपका स्पीड पोस्ट के जरिए आपके एड्रेस पर डिग्री सेंड कर दी जाती है। अब इसमें देखते हैं कि कौन-कौन सी डिटेल्स इसमें आपके लिए दी गई है। तो इसके लिए जूम कर देते हैं थोड़ा सा। तो आप सबसे पहले ऊपर देखिए, इसमें आपका जो राइट हैंड साइड है उसमें आपका इनरोलमेंट नंबर लिखा हुआ है। जो आपका इनरोलमेंट नंबर पूरे जब तक आपका कोर्स था उसमें जो आपका इनरोलमेंट नंबर था वो यहाँ पर डिटेल दी हुई गई है उसकी। उसके बाद यहाँ पर नंबर देखिए, जो आई जी से आपके लिए नंबर दिया गया है, ये एक इम्पॉर्टेंट नंबर होता है जिससे आपकी डिग्री की आइडेंटिफिकेशन होती है। यानी कि ये नंबर देखकर कोई भी अगर जानना चाहता है कि ये डिग्री जेन्युइन है या नहीं तो वो इग्नू से संपर्क कर सकता है और उसके बाद फिर वो देख लेंगे कि ये डिग्री जेन्युइन है या फिर नहीं, क्योंकि ये जो नंबर होता है ये एक यूनिक नंबर होता है। उसके बाद Indira Gandhi national open university यहाँ पर लिखा हुआ है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। उसके बाद this is to certify that, ये सर्टिफाई किया जाता है। उसके बाद जो भी आपका नाम होगा वो यहाँ पर आपको इटैलिक लेटर्स में नजर आएगा। After having passed the prescribed courses of study in the, जिस कोर्स में, जिस ईयर में और जिस मंथ में आपने अपना जो कोर्स है उसको कंप्लीट किया है, चाहे वो दिसंबर का होगा या फिर जून का होगा, उसको यहाँ पर मेंशन किया जाएगा। यानी कि अगर दिसंबर 2019 में आपने अपने आखिरी एग्ज़ाम दिए थे तो दिसंबर 2019 यहाँ पर आपके लिए लिखा हुआ आएगा कि दिसंबर 2019 में आपने अपने आखिरी एग्ज़ाम दिए थे और आपने अपना कोर्स दिसंबर 2019 में कंप्लीट कर लिया था। Examination is hereby awarded the degree, और स्टूडेंट को ये डिग्री अवार्ड की जाती है। किस चीज़ की डिग्री अवार्ड की जा रही है उसका नाम भी यहाँ पर अब आपको नजर आएगा, जो कि है bachelor of science major in physics. जो भी आपकी डिग्री का नाम होगा, जो भी कोर्स आपने किया हुआ है तो उसका यहाँ पर नजर आएगा। सभी के सभी यहाँ पर इटैलिक जो वर्ड्स है उनमें लिखे हुए हैं, प्रदान की जाती है। उसके बाद डिवीज़न आपके क्या है, फर्स्ट है, सेकंड है या थर्ड है, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी जाएगी। आप जानते हैं सिक्सटी परसेंट से अबव जो होते हैं उनको फर्स्ट डिवीज़न दी जाती है और उससे नीचे जो होते हैं सिक्सटी परसेंट से उनको सेकंड डिवीज़न दी जाती है। तो अभी तक आपने देख लिया कि यहाँ पर तक डिटेल जो है आपकी दी गई है। उसके बाद आपका जो कुल सचिव है यानी कि जो रजिस्ट्रार होते हैं उनके सिग्नेचर है यहाँ पर, और जो वाइस चांसलर हैं उनके सिग्नेचर यहाँ पर है। तो दोनों ने अपने साइन किए हुए और इग्नू की जो आपकी मोहर है, इग्नू की जो स्टैम्प है, वो भी आपको यहाँ पर नज़र आ रही है। तो इस तरीके से आपकी डिटेल यहाँ पर दी जाती है और उसके बाद फिर यहाँ पर सबसे नीचे डेट लिखी हुई है, दिनांक लिखा हुआ है, जो कि है 19 फरवरी 2020। इसका मतलब ये है कि डिग्री जो है वहाँ पर आपके लिए इशू कर दी गई, यानी कि आपका ग्रेड कार्ड जो है वो इस तारीख तक कंप्लीट कर दिया गया। तो यहाँ पर ये जानकारी दी जा रही है, जब आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट होता है तभी आपका कोर्स को कंप्लीट माना जाता है। तो ये डिग्री है, इस तरीके से आपको डिग्री दी जाती है। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया आपको, जब आपका ग्रेड कार्ड कंप्लीट होता है तो वन मंथ के टाइम में आपको आपकी फाइनल मार्कशीट दे दी जाती है और PROVISIONAL CERTIFICATE दे दिया जाता है। PROVISIONAL CERTIFICATE जो होता है वो तब तक आपका काम करता है जब तक कि आपकी आपकी जो डिग्री है वो आपके हाथ में नहीं आ जाती। FINAL MARKSHEET और PROVISIONAL CERTIFICATE मिलने के बाद आप CONVOCATION के फॉर्म का इंतज़ार करते हैं। CONVOCATION का फॉर्म आ जाता है तो आप CONVOCATION का फॉर्म भरते हैं, उसकी फ़ीस सबमिट करते हैं। उसके बाद CONVOCATION की डेट डिसाइड होती है। CONVOCATION की जो डेट होती है उसमें आपके पास मौका होता है, अगर आप CONVOCATION ATTEND करना चाहते हैं तो आप लिख दीजिए फॉर्म में ही, फॉर्म में भर दीजिए कि मैं CONVOCATION ATTEND करना चाहता हूँ। अगर CONVOCATION नहीं ATTEND करना चाहते तो नो लिख दीजिए। उसके बाद CONVOCATION जब होगा उसके बाद अगर आप CONVOCATION आपने ATTEND किया होगा तो वहीं पर ही आपको डिग्री मिल जाएगी, वरना वन मंथ में स्पीड पोस्ट के जरिए आपको ये डिग्री जो है वो सेंड कर दी जाती है और इस तरीके से आपका कोर्स कंप्लीट कर दिया जाता है। तो ये वो डिग्री है जो कि आपको मिलती है इग्नू के ज़रिए। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जा रहा था वो डिग्री के नंबर के ऊपर पूछा जा रहा था कि डिग्री का नंबर क्या होता है, वो यूनिक नंबर क्या होता है जिससे आपकी डिग्री की आइडेंटिफिकेशन होती है। तो वो सबसे ऊपर आपके इनरोलमेंट नंबर के लेफ्ट हैंड साइड में जो लिखा हुआ है आईजी से, वही आपका आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है आपकी डिग्री का। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए।